जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है Seibei Classes में। आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class 10th का Non Hindi। ये चैप्टर नंबर ग्यारहवां हो जाएगा, जिसका नाम है कबीर के पद। तो चलिए देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन दिया गया है। पहला क्वेश्चन दिया गया है, मोको का अर्थ है उसका, इसका, मुझको या फिर तुम्हारा। तो मोको का अर्थ जो होता है मुझको होता है, यानी ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कबीर कैसे संत थे? सगुणवादी या फिर निर्गुणवादी या फिर दोनों या फिर सभी गलत। तो दूसरा का सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, निर्गुणवादी कवि थे। कैसे संत थे? निर्गुणवादी संत थे। अगला क्वेश्चन है, इनमें कौन निर्गुण भक्ति धारा के कवि है? तुलसीदास, सूरदास, वाल्मीकि या फिर जायसी। तो तीसरा का सही आंसर हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा जायसी। ठीक है, इसमें कौन निर्गुण भक्ति धारा के कवि है? तो जायसी हो जाएगा, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मोको शब्द किसके लिए प्रयोग किया गया है? साधु के लिए, विद्वानों के लिए, ईश्वर के लिए या फिर किसी के लिए नहीं। तो चौथा का सही आंसर है ऑप्शन सी, ईश्वर के लिए प्रयोग किया गया है। अगला क्वेश्चन है, कबीर के पद शीर्षक पाठ साहित्य की विद्या है, मतलब कौन सी विद्या है? पद है, गद्य है, दोहा है या फिर छंद है। तो पांच का सही आंसर है ऑप्शन ए, पद है। अगला क्वेश्चन है, कबीर के अनुसार व्यक्ति किस कारण सत्य की पहचान नहीं कर पाता है? अपनी अज्ञानता से, मूढ़ता से, दोनों सही है, सभी गलत है। तो छः का सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, दोनों सही है। अगला क्वेश्चन है, कबीर किस काल के कवि है? भक्ति काल, रीति काल, वीरगाथा काल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सात का सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, भक्ति काल के कवि है। अगला क्वेश्चन है, मोको कहाँ ढूंढे बंदे मैं तो तेरे पास में, प्रस्तुत पंक्ति उद्धत है बिहारी के दोहे से, कबीर के दोहे से, पीपल से या फिर झांसी की रानी से। तो आठ का सही आंसर है ऑप्शन बी, कबीर के दोहे से। अगला क्वेश्चन है, कबीर दास किस धारा के कवि है? सगुन धारा, निर्गुण धारा, रीति मुक्त धारा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो नौवा का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, निर्गुण धारा के कवि हैं।
अगला क्वेश्चन है, कबीर के अनुसार सच्ची भक्ति क्या है? मानव सेवा, यज्ञ हवन, व्रत, उपा, उपवास या फिर मूर्ति पूजन। तो दस का सही आंसर है ऑप्शन ए, मानव सेवा सबसे बड़ी भक्ति है, सच्ची भक्ति। अगला क्वेश्चन है, मैं कहता हूँ आखिन देखी, तू कहता कागद की लेखी, पंक्ति उद्धत है। मतलब किससे लिया गया पंक्ति? कबीर के पद से, पीपल से, कर्मवीर से या फिर बिहारी के दोहे से। तो किससे लिया गया है? कबीर के पद से लिया गया है। तो आज का वीडियो यहीं तक समाप्त होता है।